दोस्तों, आज 19 अक्टूबर 2022 को नवीन फ्लोरीन इंटरनेशनल लिमिटेड ने अपने क्वार्टर टू के फाइनेंशियल रिजल्ट को पब्लिश कर दिया है और इसके साथ साथ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने पाँच रुपये प्रति इक्विटी शेयर का इंटरिम डिविडेंड भी डिक्लेयर कर दिया है। तो आपको आपके हर शेयर पर पाँच रुपये का इंटरिम डिविडेंड मिलने वाला है और ये इंटरिम डिविडेंड फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस का है। कंपनी ने इस इंटरिम डिविडेंड की रिकॉर्ड डेट चार नवंबर 2022 फिक्स की है और कंपनी ने यह भी बताया है कि कंपनी इस डिविडेंड को शेयर होल्डर्स के अकाउंट में सत्रह नवंबर या उसके बाद पे करेगी। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है और यहाँ सारे फिगर करोड़ में बताए गए हैं except earning per share. Q two में रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन 419 करोड़ है, जो Q1 में ये तीन सौ संतानवे करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये तीन सौ उनचालीस करोड़ था। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 23.67% की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 5.45% बढ़ा है। Q2 में टोटल रेवेन्यू 430 करोड़ है, जो Q1 में 408 करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये तीन सौ उनचास करोड़ था। तो टोटल रेवेन्यू में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तेईस परसेंट की बढ़त है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये पाँच परसेंट बढ़ा है। Q2 में प्रॉफिट बिफोर टैक्स तिरासी करोड़ है, जो Q1 में संतानवे करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये बिरासी करोड़ था। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग एक परसेंट की बढ़त है और अगर हम लोग क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये लगभग पंद्रह परसेंट गिरा है। Q2 में प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या नेट प्रॉफिट संतावन करोड़ इक्यासी लाख है, जो Q1 में ये चौहत्तर करोड़ पैंतालीस लाख था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये तिरसठ करोड़ तेईस लाख था। तो पैट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 8.57% की कमी हुई है और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो पैट 22.35% गिरा है। Q2 में डायल्यूटेड अर्निंग पर शेयर ग्यारह रुपये छियासठ पैसे है, जो Q1 में ये पंद्रह रुपये एक पैसे था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये बारह रुपये पचहत्तर पैसे था। तो डायल्यूटेड EPS में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर 8.55% की कमी हुई है और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो ये लगभग 22% गिरा है। क्वार्टर टू में कंसोलिडेटेड एबिटा चौरानवे करोड़ है, जो Q1 में ये निन्यानवे करोड़ था और प्रीवियस ईयर के Q2 में ये चौरासी करोड़ था। तो एबिटा में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो लगभग 11% की बढ़त है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर ये 5.35% गिरा है। और अगर हम लोग इस एबिटा के मार्जिन को देखें तो Q2 में एबिटा का मार्जिन 22.38% है, जो Q1 में ये 25% के आसपास था और प्रीवियस ईयर के Q2 में भी ये 25% के ही आसपास था।
तो एबिटा के मार्जिन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है, तो मार्जिन में अच्छा खासा प्रेशर दिख रहा है। तो दोस्तों हम लोगों ने देख लिया इस कंपनी का रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर बढ़ा है, लेकिन इस कंपनी का EBITDA year on year basis पर बढ़ा है लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर गिरा है। और इस कंपनी का पैट और ईपीएस तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरा है। और इस कंपनी के एबिटा का मार्जिन तो 22% के आसपास पर आ गया है, तो इसमें अच्छा खासा दबाव दिख रहा है। तो मुझे इस कंपनी का रिजल्ट कोई खास नहीं लग रहा है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अब आपसे अगले वीडियो मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।